दोस्तों, द न्यूज़ बीक के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाएं। हेलो दोस्तों, मैं हूं समित चौहान और स्वागत है आपका द न्यूज़ बीक की इस खास पेशकश में। सबसे पहले मैं आपको बधाई देना चाहता हूं, बहुत सारी बधाई आप सबको, ढेरों शुभकामनाएं। आप सोच रहे होंगे मैं आपको बधाई क्यों दे रहा हूं, क्योंकि आपने काम ही ऐसा किया है। आज आप लोगों की ताकत ने, आप लोगों ने मिलकर प्रचंड बहुमत से आने वाली और तमाम तरीके की तानाशाही रवैया अपनाने वाली मोदी सरकार को एक बार फिर से झुका दिया है। जी हाँ, आज बहुत बड़ी खबर आई है आपके और मेरे लिए, बहुजन समाज के लिए, कि जो मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम है NEET, उसमें OBC आरक्षण को लागू कर दिया गया है। जी हां, ऑल इंडिया कोटा के तहत OBC आरक्षण को केंद्र सरकार ने आज मंजूरी दे दी है। नोटिफिकेशन आ गया है मोदी सरकार की ओर से और ये ऐलान हो गया है कि अब NEET में OBC को आरक्षण दिया जाएगा। ऑल इंडिया कोटा के तहत जो सीटें हैं मेडिकल की, उसमें OBC को सत्ताईस फीसदी आरक्षण दिया जाएगा। साथ साथ मोदी सरकार ने ईडब्ल्यूएस, जिसे सवर्ण आरक्षण या फिर दिलीप मंडल साहब जिसे सुदामा आरक्षण कहते हैं, वो ईडब्ल्यूएस आरक्षण भी लागू किया गया है और उनको भी दस परसेंट आरक्षण दिया जाएगा। तो ये आज की बहुत बड़ी खबर आई है जिसमें मोदी सरकार झुक गई और NEET में OBC को कोटा देना पड़ा। आपको याद होगा पिछले लगातार कई दिनों से हम कवरेज कर रहे हैं, खबरें चला रहे हैं, जगह जगह प्रदर्शन हो रहे हैं, मीटिंग्स हो रही हैं, सेमिनार आयोजित हो रहे हैं और तमाम बहुजन संगठन, तमाम बहुजन नेता और बुद्धिजीवी लोग, चाहे वो सोशल मीडिया हो या फिर ग्राउंड हो, लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। लोग इस बात की मांग कर रहे थे कि भाई जो NEET है, मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम, उसमें OBC को आरक्षण दिया जाए, ऑल इंडिया कोटा में NEET में OBC आरक्षण लागू किया जाए। और यही वो वजह है, यही वो वजह है कि मोदी सरकार को झुकना पड़ा, पीछे हटना पड़ा और उन्होंने ये घोषणा कर दी कि अब से NEET में OBC को सत्ताईस फीसदी आरक्षण दिया जाएगा। आपको समझना होगा कि ये बहुजन समाज के लिए बहुत ही बड़ी खबर है, बहुत ज्यादा बड़ी खबर है, क्योंकि इससे बहुजन समाज, OBC समाज के हजारों बच्चे जो हैं वो डॉक्टर बन पाएंगे, डेंटल में एडमिशन ले पाएंगे और तमाम तरीके के जो मेडिकल प्रोफेशंस है उसको अपना पाएंगे। तो ये बहुत ही एक बड़ी खबर बन जाती है। आपको याद होगा जब से NEET जो है वो लागू हुआ है, ऑल इंडिया एंट्रेंस एग्जाम, जिसको एलिजिबिलिटी कम एंट्रेंस टेस्ट बनाया और फिर उसके तहत जो है एडमिशन की प्रोसेस शुरू हुई और वो लोगों को एडमिशन दिया जाने लगा जो कैंडिडेट्स थे, उस समय से OBC आरक्षण लागू नहीं है पिछले चार पांच साल से। और एक अनुमान के मुताबिक NEET में OBC आरक्षण ना लागू होने की वजह से अब तक पिछले चार साल में करीब ग्यारह हजार कैंडिडेट OBC के जो हैं वो डॉक्टर नहीं बन पाए। उनका इतना बड़ा नुकसान हुआ, बहुत बड़ा नुकसान OBC को झेलना पड़ा और वो अब जो है जाकर उनकी मांग को माना गया है। ये आज की बड़ी खबर है। लेकिन यहां भी आ, हमको खुश तो जरूर होना चाहिए। आपने बिल्कुल खुशी का काम किया है, बहुत ही आप शाबाशी के हकदार हैं कि आप लोगों ने मिलकर ये जीत हासिल की। लेकिन यहाँ पर साथ साथ हमें सतर्क रहने की भी ज़रूरत है, हमें यहाँ पर होशियार होने की ज़रूरत है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो एक साजिश फिर से होगी कि कैसे इस OBC आरक्षण को वाया कोर्ट यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जरिए लटका दिया जाए। आपको याद होगा कि इस तरह के बहुजनों से जुड़े हुए जितने भी मसले सुप्रीम कोर्ट में गए हैं वो सालों सालों से वहां तक पेंडिंग पड़े रहते हैं, उन पर सुनवाई नहीं होती और उसी वजह से फिर ये अटका रहता है। अभी भी जो OBC में OBC का जो NEET में आरक्षण था उसका मसला 2015 से सुप्रीम कोर्ट में अटका हुआ है। सलोनी कुमारी केस में आ, कोई हियरिंग नहीं हो रही है, उसको लेकर जो है बार बार ये मांग उठी कि उसका आप जल्दी से निपटारा कर दीजिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में उस पर सुनवाई अभी वो पेंडिंग है, सुनवाई उस तरह से हो नहीं रही, फैसला आया नहीं। इस वजह से मोदी सरकार ने ये कह दिया, जब लोगों ने कहा कि आप OBC आरक्षण दीजिए तो मोदी सरकार ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए NEET का ये घोषणा की कि क्योंकि आपका केस जो है सलोनी कुमारी केस OBC का वो अभी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है और जब तक सुप्रीम कोर्ट इस मामले में अपना फैसला नहीं दे देता तब तक हम इसमें OBC आरक्षण लागू नहीं कर सकते, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को फैसला देना है। ये अपने आप में जो एक तरीका है कि कैसे अगर हम झुक जाते हैं, हमें वोट लेने हैं लोगों के, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जरिए या फिर अलग अलग जो उनके एक तरीके का एक गठबंधन सा चल रहा है कोर्ट में और सरकार में, खासकर S C S T OBC के मामलों में, तो वहां से इस मामले को लटकाने की कोशिश हो सकती है। तो हमें जो है खुश तो होना है, लेकिन साथ साथ सावधान भी रहना है कि कहीं ना कहीं ये लोग इस तरह की हरकत कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कोई मिश्रा, द्विवेदी, चतुर्वेदी, पांडे जो है वो जाए कोर्ट में पिटीशन डाले और कहे देखिए ये तो आपने इंदिरा साहनी जजमेंट में कहा था कि पचास फीसदी आरक्षण होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये इन्होंने लागू कर दिया, ईडब्ल्यूएस भी लागू कर दिया तो उससे बढ़ जाएगा, देखिए क्या हो रहा है, मेरिट खत्म होगी, ये हो गया। और हो सकता है कोई मिश्रा <laughs> कोई वहां पर जो है सवर्ण जज, क्योंकि OBC का एक भी जज अभी मौजूद नहीं है, सुप्रीम कोर्ट में एक भी जज नहीं है, हो सकता है कि वहां से इस पे स्टे लगा दिया जाए, इसको रोक दिया जाए। तो ये भी लड़ाई वहां पर लड़ने की जरूरत है। वहां पर अच्छी पैरवी करने के लिए लोगों की टीम हो, वकीलों की टीम हो जो वो पैरवी करे, और साथ साथ यह आंदोलन भी हो कि सुप्रीम कोर्ट में भी विविधता हो, डाइवर्सिटी हो, S C S T OBC समाज के जज वहां पर हो, ताकि हमारे से जुड़े हुए जो मसले हैं उसमें वो ज़्यादा संवेदनशील होकर काम करे। क्योंकि अभी जो लोग हैं उनको तो सीधा फायदा हो रहा है, हमारे खिलाफ कोई फैसला आया तो उसके किसी जज के रिश्तेदार को, बेटे को, बेटी को, पड़ोसी को, रिश्तेदार को कोई फायदा हो सकता है उस जजमेंट से, तो वहां पर जो है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मसला भी बनता है। तो ये भी हम लोगों को सावधान रहने की जरूरत है। इस पर कुछ प्रतिक्रियाएं भी आए हैं सोशल मीडिया पर, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं कि क्या लोग सोशल मीडिया पर इस बारे में लिख रहे हैं। प्रोफेसर दिलीप मंडल अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखते हैं, NEET की ऑल इंडिया कोटा सीटों पर इसी साल से OBC आरक्षण लागू, हर साल हजारों डॉक्टर बनेंगे, शुक्रिया अदा कीजिए इनका। तो प्रोफेसर दिलीप मंडल साहब ने इस पूरे मसले पर जिस तरह से काम किया है वो भी काबिल तारीफ़ है, उनको भी बधाई दीजिए, क्योंकि उन्होंने इस पूरे मसले को डिस्कोर्स में स्थापित किया, चर्चा में लेकर आए और एक आंदोलन खड़ा करने में भी उन्होंने बड़ी भूमिका निभाई। तो प्रोफेसर दिलीप मंडल साहब को भी आप thank you बोलें। और ये एक बड़ी जीत है हम सबके लिए। इसके अलावा कई लोगों ने इसी बारे में लिखा है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको याद होगा डॉक्टर लक्ष्मण यादव लगातार जो हैं वो OBC को जगाने का काम कर रहे हैं और वो इस पे लगातार वीडियो कर रहे थे, फेसबुक लाइव कर रहे थे, लिख रहे थे। वो भी इन्होंने जो है इस मसले पर, ये खबर पर, द शूद्रा की जो खबर है उसको रीट्वीट करते हुए लिखा है कि NEET वाले मसले पर बड़ी खबर, ऑल इंडिया कोटा में OBC आरक्षण लागू करने के लिए सरकार का अध्यादेश आया है। तो इस तरह से लोग इस पर प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। आप क्या लिख रहे हैं वो भी लिखिए, टैग कीजिए हमें और ये सेलिब्रेट कीजिए, इस जीत को, इस खुशी को सेलिब्रेट कीजिए, लेकिन सावधान रहना है। और ये लड़ाई जो है इससे ये संदेश जरूर गया है कि जब तक लड़ोगे नहीं तब तक कुछ मिलेगा नहीं। घर में बैठे रहेंगे आप जो हैं अपने धार्मिक अनुष्ठानों में लगे रहेंगे और सोचेंगे कि आपके बच्चे डॉक्टर बन जाएं, आपका हक बच जाए, आपका आरक्षण बच जाए, आपके लोगों को मंत्री बना दिया जाए और सुप्रीम कोर्ट में जज आपके नियुक्त हो जाएं, तो वो नहीं होने वाला। उसके लिए आंदोलन करना होगा और ये इस आंदोलन की ताकत है। एक इतने सारे तमाम संगठनों ने, चाहे वो भीम आर्मी हो जिन्होंने OBC के सामने, OBC कमीशन के सामने धरना प्रदर्शन किया, मंडल आर्मी हो जिसके अध्यक्ष को जो है मैनपुरी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था, उन्होंने ऐलान किया था कि हम सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना करेंगे कि वो सलोनी कुमारी केस को सुन क्यों नहीं रहे हैं। इसके अलावा तमाम जो जो OBC के संगठन थे उन्होंने भी दिल्ली के आंध्रा भवन में मीटिंग की, आंदोलन चले, प्रदर्शन किया OBC कमीशन के बाहर, सरकार से मिले, ज्ञापन दिया। और फिर मोदी सरकार के जो OBC मंत्री हैं अनुप्रिया पटेल और वो तमाम लोग, वो मोदी सरकार को जाके ज्ञापन दे के आए कि देखिए बड़ा मसला है, हमारे वोट खिसक रहे हैं, हमारा समाज हम पर सवाल उठा रहा है, तो मान लीजिए। तो ये वोट बैंक का पॉलिटिक्स तो है ही और डरते भी हैं क्योंकि यूपी चुनाव भी आने वाला है और OBC को नाम पे जो कैबिनेट बनाई है सौ घोषित प्रधानमंत्री ने, वो उसको कैश करना चाहते हैं, तो वो तो उनका एक एजेंडा है ही। लेकिन कुल मिलाकर ये आपकी जीत है, आपने बहुत शानदार काम किया, उसके लिए मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत बधाई। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, उन्हें ये गुड न्यूज़ दें, ये खुशी उनके साथ शेयर करें कि आंदोलन जो करता है वो जीतता है और इस आंदोलन का श्रेय आप सबको जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में मिलते हैं साथियों।